हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक तो मैं चैनल मैंत वॉल विद फन प्रेस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो मैं चैनल आज हम करेंगे एक्सेसाइज 4.5 तो फर्स हम ले लेते हैं दिवाइड दे फॉलेंग एमाउंट तो इसमें सिंपल डिवाइड ही करना है आपको तो य अगर ज्यादा किप पता है एक की प्राइज निकालनी हो तो हम डिवाइड गरती है ज्यादा की पटा हो वन चीज की प्राइद निकाल गी, हमें वन टॉय कार की, तो हम क्या करती हैं, डिवाइड करती हैं, cost of 18 toys equals to 450, तो वन टॉय कितने का होगा, 450 को 18 से डिवाइड करेंगी, तो 18 से डिवाइड करने के लिए, 18 से पहले अगर हम 4 को डिवाइड करती हैं, तो 18 के टेबल में 4 तो नहीं आएगा, तो दो डिजट ले लिए हमने, अब 18 के टेबल में देखो, 45 से चोटा नंबर कौन सा आता है, तो 45 से चोटा कौन सा आता है, यहाँ पे हम अगर टेबल लिख ले, एटीन, एटीन टूजा, एटीन ठीजा, तो 85 से छोटा कुन सा है, 35, यह तो बड़ा हो गया ना, उससे छोटा नीज, तो यह आगया हमारे, 18 टूजा, 36, अब यहाँ पे बोरो करेंगे, हम फिफ्टिन बनाया, फिफ्टिन में से हमने 6 कट कर दिये, यहाँ पे 3 रह गए, फि 85 सा क्या होता है 90 तो यह आगया हमारा 90 यहाँ पर minus करेंगे 00 आएगा तो answer के आगया हमारा 25 रुपीज next यह है the cost of 13 books is रुपीज 936 13 books की price 936 है find the cost of one book one book की price हमें find करनी है 13 books की price पता है one की हमें find कर는 है ज़ादा की पता है one की निकालनी है तो divide तो cost of 13 books हमारे पास है 936 तो one book की cost क्या होगी 936 को 13 से divide करेंगी तो 936 को 13 से divide करेंगी तो 13 के keyboard में 93 से चोटा नमबर कौन सा आता है 91 तो 13 7 जा 91, 3 में से 1 माइनिस किया 2 और यहां पे आ गया 6, 9 से 9 करोगे तो 0 ही आएगा, तो 26 तो 13 2 जा 26, तो यहां पे क्या आ गया 72, तो 1 बुक की कॉस्ट कितनी होगी 72, तो 4 संदा कोस्ट ऑफ और डाजन और यंज रूपी 74, और डाजन का मतलब क्या हो गया कि 12 और यंज जो हैं, वो 84 रूपीज में आती हैं, फाइंड दी कॉस्ट ऑफ वन और इंज, हमें वन और इंज फाइंड करना है, कितनी काता है, तो यहां पर भी जादा की पता है, हमें प्राइस 12 और इंज की पता है, प्राइस 1 और इंज की फाइंड करनी है, तो डिवाइट, जादा की पता हो, वन की फाइंड करनी हो, तो से हुम क्या करती है दिवाइट तो कॉस्ट ओफ one dozen oranges is रुपीज 84 तो वन डजन इस के ट्वेलाव 12 जो ओर इंज हैं वह 84 की हैं तो कॉस्ट ओफ one orange one orange कितने का होगा 84 को यह वले 12 से डिवाइट कर देंगे तो 12 का टेबल पढ़ो जब तक 84 नहीं आता 12 7 जा 12 8 जा No, sorry, sorry, 7 जा ही आएगा 12 7 जा 84 तो रुपीज 7 के आगया इसका आंसर Next, an amount of rupees, this is to be distributed among 16 children कहते हैं इतने rupees हैं हमारे पास, 2864 ये rupees हैं वो 16 बच्चों में divide करनी है, equal equal, बराबर बराबर पैसे हमें उनको divide करनी है What amount will each child get? एक बच्चे को कितने पैसे मिलेंगी? तो total distributed amount कितनी है, हमारे पास 2848 तो children कितनी है, 16 है तो इसको हम 16 से divide कर देंगे, तो 16 से divide करेंगे, देखो 16, देखो 16 के table में आएगा नहीं, तो 2 डिजिट लेंगे, ठीक है, तो 16, 12, 16, 12 तो 32 होता है तो ये तो 28 से बढ़ा हो गया, तो 1 पे गया जए, 16, 12, 16 8 में से 6 माइनिस किये 2, 2 में से 1 किया 1, ये वला 4 आगया नीचे फिर 112 आएगा इसके नीचे, क्योंकि 16, 7 सा 112 होता है, और ये 120 से छोटा है तो यहाँ पे हमने 16, 7 सा 112 लगाया, यहाँ पे 4 में से 2 मैनिस किये 2, 2 में से 1 मैनिस किया 1, 8 हमारा नीचे आगया, फिर 168 सा 128 तो 128 कहां पे आ रहा है 168 सा पे तो यहां पे माइनिस करेंगे तो 00 बच्चे का है तो हमारा अंसर के आ गया है 178 तो 178 रुपीज जो है वो एक बच्चे को मिलेंगे 178 रुपीज भाष सकि mellanशी च थे सकते है मिलें प्रिय्या करेंड़ से रखीज़ 168 रुपीज़